आजादी के 75 वर्ष पूर्ण होने को हैं, लेकिन Uttarakhand के बागेश्वर में वाहनों का दबाव कम करने के लिए 2 करोड़ 12 लाख की लागत से नगर के गरुड़ रोड में बन रही दो मंजिली पार्किंग का काम करीब 2 साल से बजट के अभाव में अटका पड़ा है। दरअसल 2 महीने पहले अवशेष रकम को शहरी विकास मंत्रालय ने स्वीकृति प्रदान की थी, लेकिन अब तक अवशेष रकम नगरपालिका को नहीं मिल पाई है, जिसके कारण पार्किंग का अवशेष काम पूरा नहीं हो पाया है।
बड़ा बहुत अभाव है, जिससे आने वाले जाने जितने पर्यटन हैं या हमारे जितने लोकल वासी हैं,
वहीं स्थानीय पवन ने बताया है कि देश आजादी का पर्व मना रहा है और हमारा जिला एक अदद पार्किंग के लिए तरस रहा है।
एक महान पर्व मना रहे हैं। तो जो हमारा बागेश्वर क्षेत्र है इसमें पार्किंग का बड़ा बहुत अभाव है, जिससे आने वाले वाले जितने पर्यटन हैं या हमारे जितने लोकल वासी हैं, ये लोग पार्किंग के लिए बहुत इनको मतलब परेशानी रहती है कि हम आने वाले मतलब इधर उधर जाके किधर अपनी गाड़ियाँ किधर किधर लगा सकते हैं। और ऐसी पर्यटन हैं जो बाहर से आते हैं उन्हें पार्किंग के लिए बड़ी असुविधा महसूस होती है उन्हें। बागेश्वर एक अच्छा खासा एक विकासशील क्षेत्र है, जिसमें मैं ये सरकार से निवेदन करूँगा कि वो इस क्षेत्र में भी एक डेवलपमेंट के तौर पर इसमें एक पार्किंग का जो है निर्माण करा जाए, जिससे आने वाले जितने पर्यटन होते हैं उन्हें भी इस सुविधा का लाभ मिले, साथ साथ हमारे जो लोकल व्यक्ति हैं उनको भी इस चीज़ का लाभ मिल सके।
इस संबंध में मैं बताना चाहूँगा, 75वें अमृत महोत्सव के तहत हमारे नगर क्षेत्र में एक डबल स्टोर पार्किंग का निर्माण किया गया था गरुड़ रोड में स्थित, जिसमें मुख्यमंत्री से स्वीकृति, मुख्यमंत्री घोषणा के अंतर्गत इसकी स्वीकृति प्राप्त हुई थी, जिसमें 50 लाख रुपया धनराशि प्राप्त हुई थी, जो वो व्यय हो गया। उसमें 30% हमारा वर्क पूर्ण हो चुका है और शेष धनराशि उपलब्ध न होने के कारण ये पेंडिंग में पड़ा है, जिसमें जिलाधिकारी महोदय के और अध्यक्ष महोदय के काफ़ी प्रयासों के तहत इसमें मांग की गई थी शासन से, और इसको मुख्य सचिव की कोष से मिसिंग लिंक में इसके अवशेष धनराशि की स्वीकृति प्राप्त की गई है और इसकी कार्रवाई शासन स्तर पर अभी पेंडिंग चल रही है और हम लगातार इसमें प्रयास करते चले जा रहे हैं कि अति शीघ्र हमें ये धनराशि प्राप्त हो और नगर के लिए हम एक इसका पार्किंग का निर्माण कार्य पूर्ण कर कर नगर के एक पार्किंग व्यवस्था के लिए एक सुविधा उपलब्ध कराएं, जिससे कि लोगों को आवागमन में और पार्किंग हेतु कोई असुविधा का सामना ना करना पड़े और एक पालिका के लिए भी एक बहुत बड़ा ये आय का साधन बना रहेगा और इससे पालिका को काफ़ी इनकम अर्जित हो सकती है और जो अन्य विकास कार्यों में उससे उसको किया जा सकता है।
दरअसल साल 2020 में राज्य वित्त मद से बागेश्वर कोतवाली के समीप गरुड़ रोड में 2 मंजिली पार्किंग के निर्माण को मंजूरी मिली। इसके लिए शासन ने 2 करोड़ 12 लाख रुपए की मंजूरी दी। 50 लाख रुपए पहली किश्त के रूप में नगरपालिका को मिले भी। उक्त रकम का उपयोग 2020 में ही हो गया। अवशेष रकम न मिलने से साल 2021 से पार्किंग का काम रुका पड़ा है। पंजाब केसरी टीवी के लिए बागेश्वर से जगदीश उपाध्याय की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।